चीन की स्मार्टफोन निर्माता कमपणी रियल्मी ने अपना मिड रेंज हैडसेट रियल्मी एक्स 50M को अपने घरेलू मार्केट में लॉंच कर दिया है यह स्मार्टफोन 5G आधारित है इस फोन को कमपनी ने आधिकारिक चीन की वेब साइट पर लिस्ट भी कर दिया है यहां Realme X50 सीरीज का तीसरा फोन है यहां फोन 120Hz रिफ्रेश्ट रेट, ड्वल फ्रन्ट फेसिंग कैमरा, स्नैब डेगन 765G प्रोसेसर और 30W फास चारजिंग तकनीक से लेस है इसकी शुरुआती कीमत 1,999 GD1 यानी करीब 21,562 रुपे है इसे चीन से बाहर कब तक लाउंच किया जाएगा, इसकी कोई जानकारी फिलान नहीं दी गई है Realme X50 M5G की कीमत और उपलब दता की बात करें तो इस फोन में दो वेरियंट में लाउंच किया गया है इसका पहला वेरियंट 6 GB RAM और 128 GB Storage के साथ आता है इसकी कीमत 1,999 GD1 यानी करीब 1,562 रुपे है वहीं दूसरा वेरियंट 8 GB RAM और 128 GB Storage के साथ आता है इसकी कीमत 2,299 GD1 यानी करीब 24,799 रुपे है इसे इस टारी ब्ल्यू और गैलेक्सी वाइट कलर में खरीदा जा सकेगा इस फोन की सेल 29 अप्रेल से शुरू की जाएगी दियल में X50 Pro के फीचर्स की बात करें तो इसमें 6.57 इंच का IPS LCD पैनल दिया गया है इसकी स्क्रीन पर पिल शेट कट आउट मौजूद है इसका पिक्सल रेजोल्यूशन 1080 x 2400 है इसका इस्पेक्ट रिशो 20.9 और रिफ्रेश रेट 120 हर्ट है इसका स्क्रीन तो बाडी रिशो 90.4 परसेंट है फोन के साइड में फिंगर्प्रिंट सेंसर दिया गया है यहाँ फोन स्टाइब डैगन 765 जिक प्रोसेसर OctaCore पर काम करता है 8 GB तक की RAM से wireless है इसमें 128 GB तक की इंटर्नल इस्टोरिज दी गई है फोन को पावर देने के लिए 4200 मेज की बैटरी दी गई है जो 30W डाश चार्जिंग के साथ को सपोर्ट करती है